Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपको montina-L tablet के बारे में पूरी जानकारी दूंगी कि इसको कैसे यूज़ करना है, इसके डोजेस क्या हैं, इसके side effects क्या हैं, इन सभी की जानकारी मैं आपको आज इस वीडियो के थ्रू दूंगी। तो पहले हम जान लेते हैं, ये जो होता है पैक होता है टेन टैबलेट का, जिसका प्राइस होता है सिक्सटी फोर रुपीज़। इसकी कॉम्बिनेशन क्या है, तो कॉम्बिनेशन है montelukast sodium and levocetirizine hydrochloride tablet IP. Montelukast जो होता है वो टेन एम जी एंड लिवोसिट्रिजिन का जो होता है वो फाइव एम जी कैपेसिटी है। अब हम जानते हैं कि इसको हम यूज़ कब कर सकते हैं, इसके uses क्या हैं। तो सबसे पहले लिवोसिट्रिजिन हम ऑलरेडी जानते हैं कि हम एलर्जी के टाइम पे उस टैबलेट को यूज़ करते हैं, तो ये दोनों के कॉम्बिनेशन से बना है। तो ये भी जो टैबलेट है वो एलर्जी से होने वाली सर्दी में किया जा सकता है। और कौन-कौन से uses हम कर सकते हैं, तो जब किसी को अस्थमा हो या फिर दमा हो, धूल के कारण होने वाला कोई एलर्जी हो, छींक आ रही हो, बुखार हो, सर्दी हो, तो इन सभी में हम इस टैबलेट को यूज़ कर सकते हैं। बट रिमेंबर, हम जो है तभी यूज़ कर सकते हैं जब आपको किसी डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया हुआ हो, आपका मेडिकल रिपोर्ट देखने के बाद। ये नहीं कि आप सेल्फ मेडिकेशन करके खुद से on the basis of video अब जाके ये टैबलेट ख़रीद कर ये सारे प्रॉब्लम होने पे खुद यूज़ करने लग जाएं। मैं ऐसा इसीलिए बोल रही हूँ क्योंकि हर मेडिसिन जो होता है वो पेशेंट के फुल मेडिकल रिपोर्ट पे डिसाइड किया जा सकता है। तो we can't take any medicine on our self medication, so better it to avoid self medication. अब हम जान लेते हैं कि इसके डोजेज़ क्या हैं। तो ask to your doctor according to the situation, वो आपको इसकी डोजेज़ बताएंगे। But it's for my mom and she is more than forty fifty years. So जो ओल्ड पीपल्स होते हैं उनको एक सडन टाइम पे डिसाइड किया जा स-, दिया जाता है। जैसा कि आप देख रहे होंगे इसमें लिखा हुआ है at night at eight P M, मतलब कि आप एक डिसाइडेड टाइम पे डेली उसी टाइम पे इस दवाई को इनटेक कर सकते हो, so for the better results. और ये जो है इसके side effects जान लेते हैं। Side effects तो ऐसा कुछ है नहीं, बट फिर भी कुछ side effects हैं इसके। वो है हेडेक, स्टमक एक या फिर जॉइंट्स में पेन हो एटसेट्रा। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी है या फिर लैक्टेटिंग लेडी है तो she can't take this medicine. Even अगर वो ये मेडिसिन लेती भी है तो before you have to ask your doctor, then only you can take it, but better to avoid this tablet when you are pregnant. So I hope so कि इस uh, मेडिसिन के बारे में मैंने सब कुछ आपको बता दिया है। अगर फिर भी आ, कोई कुछ रह गया हो या फिर आपको कोई क्वेरी हो इस मेडिसिन से रिलेटेड तो you can ask me in the comment section. I hope this video will be helpful. If helpful then please share and subscribe my video. Uh, Thank you.